हमारे पास एक कॉंप्लिमेंटरी एंगल का एक क्वेस्चन है जिसा हम सॉल्व करेंगे जो पिछली वीडियो में ने कॉंप्लिमेंटरी एंगल के बारे में पढ़ा था उसी से रिलेटेड ये क्वेस्चन है हमारा क्वेस्चन है एक प्रियर आफ एंगल और कंप्लिमेंटरी तो इछ अदर इफ वन अब देन मेजर 47 डिगरी वाट इस अमेजर एंगल ये वाज़ पास दो आंगल के जोड़े एंठीक है यह हमारा फर्मुला है कंप्लिमेंट अफ देंगल इस एक्वल ट one angle is the name x y z यह angle कितना है 47 degree यह हमें पता है हमें second को find out करना तो second को find out करने के लिए हम क्या करेंगे यह formula यूज करेंगे हम लिखा है complement of the angles is equal to 90 degree subtract measure of the given angles तो हम इसके लिए क्या करेंगे complement of the angle is equal to formula होता है 90 degree हमें पता है कि जो दो पेयर होते हैं उसके जब हम उन्हें सम करते हैं तो वो 90 आना चाहिए हमें पता है इसलिए हमने पूरे total पेयर को ने लिख लिए है 90 माइनस जो हमें एक पता है उसको हम 47 से 47 को क्या करेंगे 90 से सब्ट्रक्ट कर देंगे तो यहां पर 0 से 7 नहीं जाएगा तो यहां से कैरी लेंगे तो 10 में से 7 सब्ट्रेक्ट होगा तो आ जाएगा यहां पर 3 यहां यहां पर बच गया वहाँ एक जाने के बाद यहाँ 8 बच गया तो 8 में से 4 सब्ट्रैक्ट होगा तो 4 43 तो हम पता कर सकते हैं कि जो दूसरा एंगल है वो कितना है 43 है चलिए हम एक और एंगल यहाँ क्रिएट करते हैं और इसका नाम लिखते हैं 43 ए बी सी दूसरा एंगल क्या है 43 चलिए हम दोनों को एड करके देखते हैं एंगल एकस वाइजड प्लास एंगल ए बी सी ठीक है कितना होना चाहिए प्लिमेंटरी एंगल तो यह तभी होंगे ना क्योंकि वाट इस दे मेजर अफ इस कॉंपलीमेंट तो उसका क्या है 43 है दूसरा जो कॉंपलीमेंट है वो 43 है ठीक है अब हम अपने खुद के स्योर्टी के लिए दोनों को आट करके देखेंगे कि यह स्योर है कि नहीं दोनों 90 डिग्री आते हैं कि नहीं तो एकस वाइजड 47 डिग्री प्लस 43 डिग्री इस उकल टू 7 3 7 3 10 0 1 कैरी 4 4 8 1 90 90 डिग्री या इस अ कुमेंटरी अगल शिर्ट्री आते हैं डिग्री अखेंट लिग्री आते हैं कि यह खा बाद का ते हैं यहां कि जग्री आते हैं लुद जटेए के लिए ए अचरहें 0